शनि की ढैया के क्या लक्षण हैं और क्या उपाय हैं आचार्य जी, ये भी बताइएगा।
जी देखिए, जब हम बात करते हैं शनि की ढैया के, शनि की ढैया और शनि की साढ़े साती दोनों एक ही बात है। जो कष्ट जातक को साढ़े सात वर्ष में भुक्त करने पड़ते हैं, वही कष्ट जिस जातक पर शनि की ढैया का समय चलता है उसे ढाई वर्ष में भोगना पड़ता है। वर्तमान समय में कर्क राशि और वृश्चिक राशि शनि की ढैया के प्रभाव से प्रभावित है। देखिए, यदि आप शनि की ढैया के प्रभाव से प्रभावित हैं तो आपको चाहिए कि कहीं निर्माणाधीन शनि मंदिर में जाकर शनि की प्रतिमा स्थापित करें अथवा शनिदेव मंदिर के निर्माण कार्य में सहयोग करें। आप शनिदेव के निर्माण काल में, मंदिर निर्माण में सरिया का दान करें, लोहे का दान करें, सीमेंट का दान करें और प्रातःकाल उठ करके छाया पात्र का दान करें। छाया पात्र क्या है? लोहे की कटोरी में सरसों का तेल भर करके प्रातःकाल जब कोई भी ना उठा हो, अंधेरा हो, सूर्योदय से पहले उसमें अपनी छाया को देखें और जाकर के नगर के बाहर किसी डाकौत को दे दीजिए। डाकौत उसे कहते हैं जो हमारी डाक को लेकर के जाता है। ये शनि की ढैया के उपाय हैं। शनि स्तोत्र का पाठ करें, शनि मंदिर में जाकर के दंडवत प्रणाम करें शनिदेव को और अपनी गलतियों के लिए क्षमा याचना करें। भूल कर भी किसी विधवा स्त्री का अपमान नहीं करेंगे।
तो ये आपको उपाय करने हैं। इसके साथ ही आचार्य जी हम ये भी जानेंगे कि अगर शनि वक्रिय हैं तो जिंदगी में क्या कुछ परिवर्तन आ सकते हैं, क्या लक्षण और इसके क्या उपाय।
जी देखिए लक्ष्मी जी, सूर्य सिद्धांत नामक एक ग्रंथ है जो कि सिद्धांत ज्योतिष का ग्रंथ है। ज्योतिष के तीन भाग हैं, त्रिस्कंध ज्योतिष जिसे कहते हैं, उसमें संहिता है, सिद्धांत है और होरा है। सूर्य सिद्धांत सिद्धांत ज्योतिष का सर्वोत्तम ग्रंथ है। इसमें ग्रहों की आठ प्रकार की दशाओं का, आठ प्रकार की गतियों का वर्णन है। लिखा है ग्रहाणाम अष्टधा गति, ग्रहों की आठ गतियां होती हैं। इसमें मार्गी और वक्री दो प्रमुख गतियों का वर्णन किया गया है। यदि आपकी राशि पर, आपकी कुंडली पर शनिदेव वक्री गति से चल रहे हैं, इसका अर्थ है कि क्रूरा वक्रा महाक्रूरा, शुभा वक्रा महाशुभा।
शनि अपने आप में पापग्रह है और वह भी यदि वक्री हो जाता है तो वह अत्यंत क्रूर हो जाता है, जिसके लिए लिखा है कि अतिक्रम में तरान सर्वान निहंता पापकृत शनि ही। वह सभी ग्रहों की शक्तियों को परास्त करके अकेला ही अपना फल नकारात्मक देना शुरू कर देता है। यदि आपकी कुंडली में शनि की ऐसी वक्री स्थिति है तो इसका अर्थ है कि आजीवन आपको शनि पीड़ित करता ही रहेगा। और जब कोई भी ग्रह हमें पीड़ा देता है उसके लिए शास्त्रों में दान बतलाए हैं। देखिए, जब हम किसी ग्रह का दान करते हैं तो इसका अर्थ होता है कि हम उस ग्रह के प्रभाव को अपने से दूर कर रहे हैं। तो शनि के जो विभिन्न प्रकार के दान हैं, शनिवार के दिन आप आठ नंबर के काले रंग के जूते का दान कर सकते हैं। इसके साथ ही काले उड़द का दान कर सकते हैं। काले रंग के वस्त्र में काले तिल और कुछ लोहे के सिक्के बांध करके अपने ऊपर से आठ बार उतारा करके उसको जल प्रवाहित कर दीजिए। ऐसा करने से आपके वक्री शनि का प्रभाव समाप्त हो जाएगा और सर्वदा के लिए जो शनि का दुष्प्रभाव है, नकारात्मक प्रभाव है, उससे आपकी रक्षा होती रहेगी।